हेलो दोस्तों, नमस्ते। Rajasthan के बेरोजगार युवाओं के लिए एक बड़ी खुशखबरी निकल कर आई है। जी हाँ दोस्तों, Rajasthan में 2730 पदों के लिए नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। कर्मचारी चयन बोर्ड ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। सबसे अच्छी बात यह है कि दोस्तों, बिना सीईटी के ये भर्ती परीक्षा होने वाली है, क्योंकि अभी जो अधिकांश भर्तियां वो सीईटी के अंदर इंक्लूड की गई है, लेकिन ये भर्ती बिना सीईटी के अंदर होने वाली है। इस भर्ती में कौन-कौन आवेदन कर सकता है, क्या इसमें योग्यता रखी गई है, किस प्रकार से आपका सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा, क्या उम्र सीमा रखी गई है, कंप्लीट जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो को पूरा आपको देखना है दोस्तों। जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है, नीचे सब्सक्राइब बटन है उसे दबाकर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और हमारा टेलीग्राम चैनल है Study With Mk Chaudhary के नाम से, उसको भी आप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर कंप्लीट जानकारी आपको मिल जाएगी। और हमारी एप्लीकेशन से आप इसका सिलेबस वगैरह भी डाउनलोड कर सकते हो, Study With Mk application का नाम है। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप सभी को पता है दोस्तों, वैकेंसी का नाम है सूचना सहायक की वैकेंसी। पदों की संख्या की बात करें तो 2723 पदों पर यह भर्ती होने जा रही है। आवेदन की बात करें दोस्तों तो 27 जनवरी से लेकर आपके जो आवेदन है 25 फरवरी 2023 तक भरे जाएंगे। एसएसओ आईडी के माध्यम से आप आवेदन कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों परीक्षा की यहाँ पर जो संभावित तिथि बताई गई है, जुलाई 2023 के अंतर्गत आपकी परीक्षा होने की यहाँ पर सूचना बताई गई है। इसके अलावा दोस्तों इसमें बात करते हैं कि कौन इसमें आवेदन कर सकता है। सबसे पहले दोस्तों आयु सीमा की बात करें तो 21 वर्ष से लेकर 40 वर्ष का जो कैंडिडेट है, जनरल कैंडिडेट की बात कर रहा हूं मैं, बाकी कैटेगरी को यहाँ पर आयु सीमा में छूट दी गई है, तो वो इसमें आवेदन कर सकता है। चयन प्रक्रिया की बात करें दोस्तों तो इसमें आपके दो पेपर होने वाले हैं। कहने का मतलब दो भागों में आपका इसमें जो है पूरा सिलेबस डिवाइड है। यानी पहला जो भाग है उसमें आपका 100 अंकों का होने वाला है, 3 घंटे का आपको समय दिया जाएगा। उसमें आपके कंप्यूटर योग्यता, सूचना प्रौद्योगिकी से संबंधित जो आपके प्रश्न हैं वो यहाँ पर पूछे जाएंगे। और भाग दो है उसमें दोस्तों आपकी टाइपिंग होने वाली है, यानी 15 मिनट आपकी हिंदी में टाइपिंग रहेगी और 15 मिनट आपकी इंग्लिश में टाइपिंग रहेगी। न्यूनतम क्वालिफिकेशन मार्क्स दोस्तों 40% रखे गए हैं। अगर आप पहले जो भाग है उसके अंदर 40% अंक लाते हो तभी आपको टाइपिंग के अंतर्गत शामिल किया जाएगा। अब दोस्तों इसके अंतर्गत जिसके पास कंप्यूटर में डिग्री डिप्लोमा है वो विद्यार्थी इसमें आवेदन कर सकता है, यानी जिसके पास ओ लेवल सर्टिफिकेट है वो भी आवेदन कर सकता है, या जिसके पास में दोस्तों ग्रेजुएशन के अंदर कोई डिग्री डिप्लोमा कंप्यूटर से संबंधित रहा है, कोई सब्जेक्ट रहा है, वो भी आवेदन कर सकता है। किसी अभियांत्रिकी महाविद्यालय से उन्होंने डिग्री डिप्लोमा ले रखा है वो भी यहाँ पर आवेदन कर सकता है। इसमें दोस्तों आर एस सी I T वालों के लिए अभी तक स्थिति स्पष्ट नहीं हुई है। कुछ विद्यार्थी मांग कर रहे थे लेकिन इसके अंतर्गत उसको शामिल नहीं किया गया है, तो आर एस सी I T वाले इसमें आवेदन करने के पात्र नहीं होंगे दोस्तों। हो सकता है संशोधित विज्ञप्ति आ जाए तो उसमें हो सकता है, लेकिन अभी तक जो है इसमें नहीं दे रखा है दोस्तों कि जो आर एस सी I T है उसको शामिल किया जाएगा। लेकिन दोस्तों सी टी के अंतर्गत नहीं है, बिना सी टी के अंदर जो है ये आपकी वैकेंसी है। तो आशा करता हूँ आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। फिर भी अगर कोई आपके सवाल है, डाउट्स है, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको फ्री क्लासें भी दी जाएगी। सूचना सहायक का जो भी सिलेबस है कंप्यूटर का, उसके लिए अच्छी फैकल्टी के माध्यम से आपको यहाँ पर क्लासें दी जाएगी। आपका यहाँ पर पूरा सिलेबस कवर करवाया जाएगा। तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों।
अगर आप Rajasthan की किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हो तो हमारे पास में test series उपलब्ध है। हमारी Study With Mk application पर जाकर चाहे ई आर ओ की तैयारी कर रहे हो या सी टी, एल डी सी वगैरह की तैयारी कर रहे हो, एस आई वगैरह की, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हो। ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। Thank you दोस्तों, धन्यवाद, जय हिंद।